नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे की बेटनी सोल टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, बेटनी सोल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और बेटनी सोल टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक हो सकते हैं, और यहां भी डिसकस करेंगे की बेटनी सोल टैबलेट की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है, और बेटनी सोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, बेटनी सोल टैबलेट एक स्टेरोइड दवा है, जिस इसे डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, सोराइसिस और तवचा पर खुजली होने पर आधी कंडीशन्स में बेटनी सोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि बेटनी सोल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। अगर आप बेटनी सोल टैबलेट का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं, तो बेटनी सोल टैबलेट की वज़े से साइड इफेक्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अगर आपका डॉक्तर आपको बेटनी सोल टैबलेट को केवल एक या दो सप्ताह के लिए लेने की सलाह देता है, तो साइड इफेक्स होने का रिस्क भी कम ही होता है। बेटनी सोल टैबलेट की वज़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द, पेट में बेचैनी, घबराहत और स्वभाव चिड चिड़ा हो सकता है, वा डिप्रेशन भी हो सकता है। इसके अलावा बेटनी सोल टैबलेट की वज़े से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है. कुछ व्यक्तियों में बैटनी सोल टाबलेट की वज़अ से हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है और मास्पेशियों में डर्ध हो सकता है लंबे समय तक बैटनी सोल टाबलेट को लेने से शरीर की immunity कमजोर हो जाती है शरीर की immunity कमजोर होने की वज़ से कोई भी infection या कोई भी बीमारी आपको आसानी से बीमार कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को कोई infection पहले से ही है, तो betnisol tablet उस infection को ज्यादा गंभीर बना सकती है। लंबे समय तक betnisol tablet का सेवन करने की वज़ से osteoporosis हो सकता है। osteoporosis एक हड्डियों का रोग है, जिसमें शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। और हलके से pressure या गिरने की वज़ से भी हड्डियों में fracture हो सकता है। betnisol tablet की वज़ से blood sugar level अधिक हो सकता है। और diabetes होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। betnisol tablet की वज़ से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है। और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। लंबे समय तक betnisol tablet का सेवन करने से आखों में catrack या glucoma हो सकता है। जिसकी वज़ से आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है। लंबे समय तक betnisol tablet का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है। और तवचा पतली होने की वज़ा से तवचा में दरारे पड़ सकती है। बेटनी सोल टैबलेट की वज़ा से बलड प्रेशर अधिक हो सकता है। और शरीर में सोडियम का लेवल अधिक हो सकता है। और पोटैशियम का लेवल कम हो सकता है। बैटनी सोल टैबलेट की वज़ से गर्दन, चहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से fat का जमाव हो सकता है, जिसकी वज़ से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है. बेटनी सोल टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है बेटनी सोल टैबलेट की वजह से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म में भी बदलाव हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि बेटनी सोल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. बेटनी सोल टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है. बेटनी सोल टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्त इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना बेटनी सोल टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि बेटनी सोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. TB होने पर, thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, लिवर की कोई गमभीर बीमारी होने पर, औस्कियो पोरोसिस होने पर और मायरस्थेनिया ग्रेविस होने पर आदी कंडिशन्स में बेटनी सोल टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है. इसलिए इन कंडि बेटनी सोल टैबलेट की वजह से हड्डिया कमजोर हो सकती है। इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खादय पदार्थों जैसे दूद और कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन अधिक करना चाहिए। या आप और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलो, सब्जियों व सलात का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए और हर रोज एक्सरसाइस करनी चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं बेटनी सोल टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बेटनी सोल टैबलेट को लगाने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बेटनी सोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके लिए।